Hi friends, आज शुरू करते हैं My Mafia husband fanfiction के पार्ट 25। पिछले पार्ट में हमने सुना था हाइक्वान कहता है कि वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, मगर जान ये कहता है दो या तीन दिन में किसी को प्यार नहीं होता, ये बस अट्रैक्शन है, हम दोनों जस्ट फ्रेंड है। अब आगे की स्टोरी। जान जब इबो के मेंशन के पास पहुंचता है वो देखता है वहाँ का माहौल पूरी तरह चेंज हो गया था। वहाँ के चारों तरफ पूरी तरह डेकोरेट था, पूरा गार्डन फूलों से सजाया गया था। जान को जैसे ही अंदर आता है कुछ लेडीज उसके पास आकर कहते हैं, सर हमारे साथ चलिए, हमें आपको रेडी करना पड़ेगा। ये कहकर उसके हाथ को टाइटली पकड़ते हुए अंदर ले जाते हैं। जैसे ही जान एक रूम के अंदर पहुंचता है वो देखता है दो इंसान जब वहाँ पर ऑलरेडी खड़े हुए थे। जान समझ जाता है कि उसे शादी के लिए अब प्रिपेयर होना पड़ेगा। वो सहाय करते हुए वहीं पर ही बैठ जाता है। एक घंटे बाद जान पूरी तरह रेडी हो जाता है। अपने आप को मिरर के सामने खड़े होकर खुद को देखने लगता है। जो वो पूरी तरह वाइट कलर के कपड़े में था, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा था। दूसरा पर्सन कहता है, सर हमें अभी जाना चाहिए। जान उनके पीछे पीछे जाने लगता है गार्डन की तरफ। वो देखता है उसके पापा, हाइक्वान, जिन और कुछ गेस्ट जो ऑलरेडी प्रेजेंट थे। जान गार्डन की तरफ जाते हुए अपने मन में सोचता है, शायद इन लोगों को इबो ने बुलाया होगा। मिस्टर साहु जान के पास आते हैं और उसके हाथ को पकड़ लेते हैं। जान अपने पापा को देखकर हंसने लगता है और दोनों साथ में चलने लगते हैं स्टेज की तरफ, जहाँ पर इबो पहले से ही वहाँ पर खड़ा हुआ था। इबो ब्लैक कलर के सूट पहना हुआ था, वो बहुत ज़्यादा हैंडसम दिख रहा था। जान बस इबो की तरफ देख ही रहा था। मिस्टर साहु अपने बेटे को ऐसे हंसते हुए देखकर वो बहुत ज़्यादा खुश थे, मगर इबो जिसके फेस में कोई भी एक्सप्रेशन नहीं था, वो बस ब्लैंके की तरह वहाँ पर खड़ा हुआ था। जान इबो के पास पहुँचता है। वहाँ पर जो प्रीस्ट थे वो कुछ रिचुअल्स करते हैं और उन दोनों को रिंग एक्सचेंज करने के लिए कहता है। जान जब वो रिंग्स देखता है वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। वो रिंग्स बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। तो वो दोनों अपने एक दूसरे की रिंग एक्सचेंज करते हैं। प्रीस्ट कहता है, अब तुम दोनों एक दूसरे को किस करो। इबो वहीं पर ही खड़ा रहता है, बस जान की तरफ देख रहा था। जान जब देखता है इबो के फेस में कोई भी रिएक्शन नहीं है, दूसरी तरफ सारे गेस्ट जो अजब से सारी बातें करने लगते हैं, तो वो साय करके इबो के करीब चला जाता है और अपने हाथों से इबो के शोल्डर को पकड़कर उसके सर, सर को अपनी तरफ खींचते हुए उसके लिप्स में एक सॉफ्टली किस करता है, मगर इबो उसे रिटर्न में किस बैक नहीं करता। एक लड़की तो हंसते हुए कहता है, ये कितना ज़्यादा अनलकी है। वहाँ पर जो सारे लोग थे जान को देखकर वो सभी हंसने लगते हैं। जान जो बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट फील कर रहा था, इबो उसे अभी भी किस नहीं कर रहा था। वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है और पीछे की तरफ जाने ही लगा था कि इबो उसके शोल्डर को टाइटली पकड़ लेता है। इबो का एक हाथ उसके शोल्डर पर और दूसरा हाथ उसके वेस्ट के ऊपर था। वो उसे टाइटली अपने तरफ खींचते हुए एक डीपली उसे किस करता है। वो किस पूरी तरह पैशनेटली था। जान अनकॉन्शियसली हंसे ही जा रहा था कि इबो ने उसे किस बैक किया। वहाँ पर जो सारे लोग थे सभी का मुंह एकदम से बंद हो गया था। मिस्टर साव, हाइक्वान और जिन जो बहुत ज़्यादा खुश थे, कुछ ही देर पहले वो बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे जान को ऐसे एम्बेरस होते हुए देखकर। मिस्टर साव मुस्कुराते हुए मन में सोचते हैं, अब मैं निश्चिंत होकर मर सकता हूँ। मैं इस बात पर श्योर हूँ कि तुम मेरे बेटे जान को हर्ट कभी भी नहीं कर सकते। दूसरी तरफ वो न्यू कपल वो अपने केस को ब्रेक करते हैं। जान जब पूरी तरह शर्मा गया था, वो नीचे की तरफ देखने लगता है, मगर उस भीड़ में एक ही इंसान था जो उन दोनों को देखकर डेथ क्लियर दे रहा था। फाइनली मैरिज सेरेमनी कंप्लीट होता है। गेस्ट उन दोनों को न्यू लाइफ के लिए बेस्ट विशेस देने आते हैं। जान जो सारे वक्त बस पोलाइटली मुस्कुरा ही रहा था, मगर इबो एक स्टैचू की तरह वहाँ पर खड़ा हुआ था। मिस्टर साव जान के पास आते हैं तो जान अपने पापा को टाइटली गले लगा लेता है। मिस्टर साव कहते हैं, जान अब तुम्हारा एक हस्बैंड है, आई होप तुम उसे समझने की कोशिश करोगे। इबो एक बुरा इंसान नहीं है, बस उसे प्यार और केयर की ज़रूरत है। मुझे पूरा भरोसा है वो तुम उसे ज़रूर दे पाओगे। जैन अपने पापा की तरफ देख रहा था, बस वो समझने की कोशिश कर रहा था कि वो इबो को अच्छे से केयर तो कर सकता है, मगर प्यार उसके दिल में इबो के लिए ऐसे भी कोई फीलिंग नहीं है। जैन जब पूरी तरह कंफ्यूज था, मगर फिर भी वो अपने पापा के बात सुनकर वो नोट करता है। मिस्टर साव इबो के पास जाते हैं और उसे गला लगा लेते हैं, मगर इबो उन्हें गले नहीं लगाता, मगर उनके ईयर के पास जाकर कहता है, ट्रस्ट मी, मैं तुम्हारे बेटे की लाइफ को पूरी तरह हेल कर दूंगा। मिस्टर साव इबो से थोड़ा सा दूर जाते हैं, मगर उसके फेस के एक्सप्रेशन कुछ भी चेंज नहीं हुआ था।
और वो कहते हैं, मुझे पता है तुम मुझसे कभी भी हर्ट नहीं कर सकते। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगते हैं। ईबो बस उन्हें जाते हुए देख रहा था। हाइक्वान और जिन ईबो के पास आते हैं और दोनों को टाइटली गले लगा लेते हैं। ईबो अपने भाई को देखकर हंसने लगता है। जिन ईबो को एक टैबलेट का पैकेट देता है और कहता है, ये लो। जान और ईबो पूरी तरह कंफ्यूज थे। वो उस पैकेट की तरफ देखने लगता है। जिन स्मिक कर कहता कहता है, वेल जान, इसकी तुम्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। जान उस टैबलेट की तरफ देखने लगता है और वो पूरी तरह ब्लश होने लगा था। ये टैबलेट एक पेन किलर था, वो कोई छोटा बच्चा नहीं था, वो समझ सकता था जिन का मतलब क्या है। ईबो स्मिक करके अपने भाई की तरफ देखते हुए कहता है, भाई मुझे लगता है आज जिन बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, आपको आपकी स्टेमिना सेव करना पड़ेगा आज रात के लिए। जान और जिन उन दोनों की तरफ देखने लगते हैं कि वो कितने ज़्यादा सेमलेसली कैसे बातें कर रहे थे। जिन जान को लेकर वहाँ से चला जाता है कुछ गेस्ट से मिलने के लिए। ईबो और हाइक्वान एक दूसरे से बातें करने लगते हैं। हाइक्वान कहता है, ईबो जान का ख्याल रखना। ईबो बस हूँ कहकर चुप हो जाता है। अब सारे गेस्ट चले जाते हैं, फैमिली मेम्बर्स भी वहाँ से चले जाते हैं। उस मेंशन में अब जान और ईबो थे। अभी शाम के सात बज चुके थे, वो लोग डिनर भी कर चुके थे। जान जब पूरी तरह टायर्ड हो गया था वो अपने रूम की तरफ चला जाता है। वो रूम अभी पूरी तरह सेटल हो गया था। ईबो का रूम अब जान का रूम भी हो गया था। जान अपने बाथरूम की तरफ चला जाता है शावर लेने के लिए। शावर लेने के बाद बेड के पास आकर ईबो का इंतज़ार करने लगता है। कुछ देर बाद ईबो उस रूम के अंदर आता है। जान को बिना देखे वो बाथरूम की तरफ चला जाता है शावर लेने के लिए। जान ईबो के इसी बिहेवियर देखकर वो पाउट बनाने लगता है, मगर वो ईबो को कुछ भी नहीं कहता। जब ईबो अपने बालों को ड्राई करते हुए बाहर की तरफ आता है, ईबो जान को देखता है, मगर उसे कोई भी कुछ भी नहीं कहता। जान याद करने लगता है कि सुबह भी ईबो ऐसे ही बिहेव कर रहा था। जान बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करने लगता है। अब उसे ईबो के बारे में सब कुछ पता चल चुका था कि ईबो ऐसा बिहेव उसके साथ क्यों कर रहा है, मगर वो ईबो से बातें करना चाहता था, सारी सच्चाई जानना चाहता था कि एक्चुअली रियल कल्प्रिट कौन है, और वो उसे प्रूफ भी पाना चाहता था। जान ईबो को बुलाते हुए कहता है, ईबो तुम बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए होगे, यहाँ पर आ जाओ, थोड़ा सा रेस्ट ले लो।
वो अपने हाथों को बेड पर पैट करते हुए कहता है। ईबो वहीं पर ही खड़ा हो जाता है और वो जान की तरफ देखने लगता है। जान फिर से कहता है, डोंट वरी, मैं सोफा के ऊपर सो जाऊंगा, तुम सोफे पर बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होगे, तुम वहाँ पर नहीं सो पाओगे, यहीं पर आ जाओ, तुम बेड के ऊपर सो जाओ, मैं सोफा के ऊपर सो जाऊंगा। ईबो जो जान की तरफ देखे ही जा रहा था और अपने मन में सोचता है, वो मेरा केयर कर रहा है, वो मेरे लिए वरीड है। जान पूरी तरह ठीक था। ईबो सोफा के ऊपर बिल्कुल भी नहीं सो सकता था, इसीलिए वो नोट करता है और बेड के पास आ जाता है। जान एक पिलो और ब्लैंकेट लेकर वो सोफा के पास चला जाता है और वो बहुत ज़्यादा टायर्ड था, इसीलिए वो वहाँ पर लेटते ही उसे नींद आ जाता है। जान को जो गहरी नींद में सोया हुआ था, मगर वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल था। वो बस लेफ्ट या फिर राइट पर टर्न हो ही जा रहा था, मगर उसकी आंखें नहीं खोल रहा था। दूसरी तरफ हिबो जो अभी भी वहाँ पर नहीं सोया हुआ था, वो जैसे ही अपनी आंखें को बंद करने की कोशिश करता है, जान जो सोफा के ऊपर सोया हुआ था उसकी आवाज़ आता है। वो आंखें खोलकर उसकी तरफ देखने लगता है। ईबो जो जान को क्लियरली देख पा रहा था, जान जो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल था, वो बस इग्नोर करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, मगर वो नाकाम रहता है। फाइनली ईबो अपने आप से कुछ देर लड़ाई करने के बाद वो डिसाइड कर लेता है। वो बेड से उठकर सोफा के पास जाता है और जान को जेंटली अपने हाथों में उठाकर बेड के पास उसे सुला देता है। वो भी जाकर दूसरी तरफ उसके पास सो जाता है। दोनों के बॉडी के ऊपर वो ब्लैंकेट अच्छे से कवर कर देता है। ईबो की ऐसे एक्शन से जान की थोड़ी सी आंखें खोल जाता है और वो धीरे धीरे कहता है, ईबो। उसकी आंखें बस थोड़ी सी ही खुली थी। ईबो उसके सर को पैट करते हुए कहता है, सो जाओ। ईबो की बातें सुनकर जान अपनी आंखें बंद कर लेता है और अपने एक हाथ को ईबो के नेक के पास और एक पैर को ईबो के वेस्ट के पास लेकर वो टाइटली पकड़ते हुए वहीं पर ही सो जाता है। ईबो विस्पर करते हुए कहता है, क्या छोटा सा बच्चा। उसके फेस पर एक शर्ट पे स्माइल था और वो जान को टाइटली गले लगा लेता है। ईबो जो बहुत ज़्यादा दुखी था कि वो मन में सोचता है, मैं क्या करूं, मैं तुम्हें कैसे हर्ट करूं, मैं तुम्हें हर्ट करना नहीं चाहता, मैं तुम्हें छोटी सी प्रॉब्लम में भी नहीं देख सकता। मैं काश तुम उस किलर के बेटे नहीं होते तो मैं कभी भी तुम्हें हर्ट करने के बारे में कभी भी नहीं सोचता।
मैं जितनी कोशिश करता हूँ तुम्हें हर्ट करने की, मगर मैं नहीं कर पा रहा हूँ। वो साय करते हुए जहान की तरफ देखने लगता है, जो उसके चेस्ट पर अपना सर रखकर वो सोया हुआ था। वो चीक्स को टच करते हुए कहता है, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, मगर अभी मैं तुम्हें प्यार नहीं कर सकता, कभी भी नहीं कर सकता। ये सारी बातें सोचते हुए वो जहान को टाइटली गले लगाते हुए वो वहीं पर ही सो जाता है। अब अगले दिन सुबह ईबो की आंखें पहले खोलता है। वो थोड़ा सा मूव होने की कोशिश ही करता है, मगर वो मूव नहीं कर पा रहा होता, क्योंकि उसके पास जहान जो सोया हुआ था। वो देखता है कि उसे कोयले की तरह टाइटली गले लगाते हुए वो वहाँ पर सोया हुआ था। वो सहाय करते हुए जहान के ग्रिप से छूटने की पहले कोशिश करता है, मगर वो कोशिश नाकाम होता है। पहली बार था कि एक माफिया बस अभी पूरी तरह हेल्पलेस था। वो उस पर ज़्यादा फोर्स नहीं कर सकता, क्योंकि जहान अगर उठ जाएगा तो वो यही सारी बातें सोचते हुए उस पर ज़्यादा फोर्स भी नहीं कर पा रहा था। इबो जहान को धीरे धीरे हिलाते हुए कहता है, शाहजहान, मगर शाहजहान के तरफ से कोई भी रिप्लाई नहीं आता। अब इबो थोड़ी ज़ोर से कहता है, अब उठ जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें बेड से नीचे फेंक दूंगा। अभी भी कोई भी रिप्लाई नहीं आता। तो इबो इरिटेट होते हुए कहता है, ठीक है, तुम्हारी यही ख्वाहिश है। ये कहकर वो जहान के बॉडी को हार्शली दूसरी तरफ फेंक देता है। जहान डरते हुए उठ जाता है और वो बेड पर रोल होते हुए चिल्लाकर कहता है, अर्थक्वेक आ गया, भागो भागो, अपनी लाइफ को बचाओ। ओ गॉड प्लीज़, मैं मरना नहीं चाहता, मैंने अभी तक शादी भी नहीं की। ईबो जो जहान की ऐसी बातें सुनकर उसकी तरफ गौर से देख रहा था और कहता है, सीरियसली तुम अपना चिल्लाना बंद करो। अब जहान पूरी तरह होश में आ जाता है। वो अपने सामने ईबो को देखकर बहुत ज़्यादा एम्बेरस फील कर रहा था। वो बेड पर बैठते हुए उस पर करते हुए कहता है, सॉरी। ईबो बेड से खड़ा हो जाता है और वो बाथरूम की तरफ चलने लगता है। जहान जब पूरी तरह एम्बेरस था, वो अपने सर को मारते हुए कहता है, ओ my गॉड, मैं कितना ज़्यादा स्टूपिड हूँ। ईबो बाथरूम से चिल्लाते हुए कहता है, तुम्हारी ऑलरेडी शादी हो चुका है। जहान ईबो की ऐसी बातें सुनकर उसका फेस पूरी तरह टमाटर की तरह हो जाता है। कुछ देर बाद जहान को एक मैसेज आता है जो उसके पापा का था। वही मैसेज हाईकॉन का भी आता है।
ईबो जैसे ही बाथरूम से बाहर की तरफ आता है, जान उसकी तरफ देख रहा था। वो कुछ बिना कुछ कहे वो वहाँ से जाने ही वाला था कि जान उसे रोकते हुए कहता है, ईबो। वो आगे कुछ कहे, ईबो उसके बात को काटते हुए कहता है, मुझे अभी ऑफिस जाना है, तुम्हें जो भी ज़रूरत है तुम ग्रानी या फिर हेड गार्ड को कह सकते हो। ये कहकर वो वहाँ से फिर से जाने ही वाला था कि जान उसे फिर से रोक लेता है, कहता है, मैंने तुमसे शादी की है, ग्रानी से नहीं। तुम क्या चाहते हो कि मैं हनीमून हेड गार्ड के साथ चला जाऊं? ईबो पूरी तरह शौक था और उसकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या हनीमून? जान कहता है, हाँ हनीमून। प्लीज़ अब ये मत कहना कि तुम्हें उसके बारे में कुछ भी नहीं पता। जान ये सारी बातें उसे चिढ़ाते हुए कह रहा था। ईबो कहता है, मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ, ऑफ कोर्स मुझे पता है, मगर हम लोग कहीं भी नहीं जाने वाले हैं। ये कहकर वो उस रूम से बाहर की तरफ चला जाता है। जान बेड के ऊपर बैठते हुए कहता है, ठीक है मैं भी देखता हूँ मिस्टर वांग ईबो तुम कैसे नहीं जाते। ये कहकर वो ग्रुप कॉल करने लगता है अपने पापा और हाईक्वान को। जान कहता है, डैड मैंने ईबो को हनीमून के बारे में कहा मगर उसने कम्प्लीटली मना कर दिया, अब मैं क्या करूं? मगर आप लोग क्यों चाहते हैं कि हम लोग हनीमून में जाए? आपको तो पता है ये शादी बस रियल कल्प्रिट को ढूंढने के लिए है, ये कोई सीरियस बात नहीं है। मिस्टर साहब कहते हैं, काम डाउन बेटा, हमारे पास इंफॉर्मेशन है। वेंचाओ जो इबो के अननोन अंकल है, इबो अपने आप से ज़्यादा उन पर भरोसा करता है। वो उसके ब्रेन को हमेशा वॉश करते रहते हैं। इब जान, अब तुम उसके पार्टनर हो, मुझ पर भरोसा करो, वो तुम्हें हमेशा हर्ट करेगा अगर तुम वहाँ पर रहे। इसी वजह से मैं और हाइक्वान ने ये प्लान किया है कि तुम दोनों को कुछ दिनों के लिए वहाँ से दूर भेजने के लिए। हाइक्वान कहता है, यस जान, अंकल जाओ ठीक कह रहे हैं, डोंट वरी, मैं ग्रानी ली से बात करूँगा, उन्हें पता है कि राइट क्या है और रॉन्ग क्या है। जान कहता है, ओके आप लोग कीजिए। ये कहकर वो कॉल को कट कर देता है। वो बस पागलों की तरह हंस रहा था और वो बाथरूम के अंदर चला जाता है अपने मॉर्निंग रूटीन करने के लिए। ठीक एक घंटे बाद वो नहा धोने के बाद नीचे आता है, देखता है ईबो जो ब्रेकफास्ट टेबल पर उसका इंतज़ार कर रहा था। जैन जैसे ही ग्रानी ली को देखता है वो कहता है, गुड मॉर्निंग ग्रानी।
ग्रानी कहते हैं, गुड मॉर्निंग बेबी बॉय, तुम इतने देर लेट कैसे हो गए? आओ अपने हस्बैंड के पास बैठो, तुम्हें अपने हस्बैंड को इतने ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना चाहिए। वो ईबो की तरफ देखकर हंसते हुए कहता है। ईबो विस्पर करते हुए कहता है, ग्रानी। जान कहता है, रियली हस्बैंड, तुम कितना ज़्यादा स्वीट हो, मुझे लगा तुम यहाँ से चले जाओगे, मेरे लिए वेट भी नहीं करोगे। ये सारी बातें कहकर वो ईबो के पास बैठ जाता है। ग्रैनी उन दोनों के लिए खाना सर्व करते हैं।
आज का पार्ट मैं यहीं पर ही ख़त्म करता हूँ। आप लोगों को मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और subscribe कर दीजिएगा। Thanks for watching.